प्रभु इश्यू के मदुर नाम में नमस्कार दोस्तों आज फिर से परमेश्वर के वचन के समक्ष बैठ कर परमेश्वर के वचन से एक हिसा लेकर उसका अध्यान प्रस्तत करने में मुझे बहुत खुशी हो रही है कारण कई है एक यह है कि परमेश्वर के वचन का अध्यान हमारे जीवन में अपने अप में एक बहुत धन्य बात है अध्यान के लिए दूसरों को प्रेरित करना वो भी जीवन में एक बड़ी धन्य बात है और अध्यान के लिए तायार लोगों को परमेश्वर का वचन समझाना पहले पत्रस चार दस की और ले जाना चाहता हूं। पहले पत्रस चार दस में एक विशे के बारे में हम पढ़ते हैं और विशे है आत्मिक वर्दान। आत्मिक वर्दानों के बारे में पढ़ते हैं पढ़ते हैं और पवित्र शास्त्र को विस्तार से समझाता है। रोमियों की पत्री 12 अध्याये, पहला कुरिंतियों 12, 13, 14 अध्याये, इफीसियों 14 अध्याये, और पहला पत्रस 4 अध्याये। याद रखना काफी आसान है, शुरू के दो जो हैं उनमें 12 याद रखेंगे, रोमिय 11 पहला कुरुंथियों 12, 12 से 2 अध्याय और 13, 14 लेकिन इन दिया पर रोमिय 12, पहला कुरुंथियों 12 याद रखेंगे, तो इन दोनों हिस्सों को याद रखना आसान है और ये दियाप इफीसियों 4 और पहला पत्रस 4 याद रखेंगे तो जो दूसरे दो पद हैं वो याद रखना आसान है पहले के ये जो 12 अध्याय मैंने आपको बताए रोमिय 12 और उसके अलावा खास कर पहला कुरुंतियों 12, 13, 14 उसमें विशे को काफी विस्तार से समझाय गया है इफीसियों में विस्तार कम है पहला पत्रस 4 दस में विशे का विस्तार और भी कम है लेकिन हमारे एक क्लास के अध्यान के लिए परियाप्त है और इसलिए हम उसको पढ़ेंगे पहला पत्रस 4 दस में लिखा है जिसको जो वर्दान मिला है वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के भले भंडारियों के समन एक दूसरे की सेवा में लगाए सवाल यह है कि वर्दान का क्या मतलब है क्योंकि यहाँ पर चर्चा वर्दान के उपर है वर्दान के बारे में परमेश्वर के वचन में खास कर पहला कुरिंथियों 12-13-14 में जो शब्द प्रयूक्त किये गए हैं उनके आधार पर हम इस बात को समझ सकते हैं कि आत्मिक वर्दान एक विशेश योग्यता है या विशेश आत्मिक योग्यता है जो हर व्यक्ति को उधार के समय पवित्र आत्मा के द्वारा दी जाती है आप कहेंगे सब को दी जाती है क्या जी हाँ इसलिए पहला पत्रस चार दस जो है उसके आरम में ऐसा ने लिखा हुआ है कि जिन जिन को वर्दान मिला है लेकिन यहां पर्मेश्वर का वचन कहता है जिसको जो वर्दान मिला है इसका मतलब यह है कि यदि आप एक मसीह है मसीह से मेरा तातपरी ये है कि यदि आपने प्रभूई ईश्व को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है तो आपको निश्चित रूप से कम से कम एक वरदान मिला है क्योंकि परमिश्वर का वचन ही कहता है कि जिसको जो वरदान मिला है ये नहीं कि जिन जिन को वर्दान मिले हैं सब को मिला है और जिस जिस को जो मिला है वो उसका उपयोग करे पहला कुरंतियों बाराक अध्यान करने पर ये बात स्पष्ट हो जाती है कि पवित्र आत्मा अपनी इच्छा के अनुसार ये वर्दान विश्वासियों को देते हैं वो अलग विश्व है उसको हम बाद में देखें कि आज जो वर्दान मिले हैं उनका उप्योग कैसे किया जाए इसके बारे में हैं इसके एक प्रिष्ट भूमी मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ प्रभू ईश्व ने कई उदाहरण दिये थे जिसमें स्वामी दासों को बुलाकर उनको एक धन राशी देता है आज हम उसनुवात को पढ़ते हैं कि उसको जो है एक तोड़ा दिया या उसको ये दिया एक दीनार दिया तो हमारी भाश़ा में कोई माईना नहीं रखता है लेकिन जब हम उसको ओरिजिनल भाश़ा में देखते हैं कम से कम प्रभू ने जो उदाहरन दिये थे उसमें से एक में स्वामी ने दासों को जो दिया था वो सोने का एक पिंड था लगभग एक किलोग्राम का एक पिंड था इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि स्वामी ने दासों को जो दिया वो एक बेश कीमती संपदा थी जिसे अपन क्यापिटल भी बोलते हैं और प्रभु ने ये जो इस तरह के उदाहरण दिये थे ये उपुमाए दी थी उसमें कम से कम एक में दासों को ना केवल दिया बलकि उनसे ये भी कहा कि जाओ वी निमे करो उससे वो जो प्रष्ठ भूमी है उससे हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि प्रभु जो आत्मिक वरदान देते हैं प्रभु के ही शब्दों में उसे एक आत्मिक पूंजी समझना चाहिए हम जानते हैं कि किसी भी छोटे या बड़े व्यापार के करने के लिए पूंजी की जरुरत पड़ती है खासकर बड़ा व्यापार हो तो उसमें काफी पूंजी की जरुरत पड़ती है तो प्रबु ने वो जो प्रश्ट भूमी अपने जीवन काल में दी थी उसके आधार पर और उसके बाद में नाइनियम के चार पत्रियों में हमको जो आत्मिक वर्दानों के बारे में जो बात्शित जो वरनन मिलता है उसके आधार पर हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि आत्मिक परदान जब पवित्रात्मा अपनी इच्छा के अनुसार एक नए विश्वासी को देते हैं तो वो एक बहुत बड़ी आत्मिक पूंजी है और जब परमेश्वर का वचन कहता है कि जिसको जो पूंजी मिली है जिसको जो वरदान मिला है उसका अनुवाद हम यो भी कर सकते हैं कि जिसको जो आत्मिक पूंजी मिली है वो उसका उपयोग करे जब भी मैं आत्मिक के बारे में बोलता हूं तो मुझे कई कहानिया याद आती हैं जिसमें एक कहानिय मैं आपको बताऊं मेरा बच्छपन मदिप्रदेश के ग्वालियर में बीता था वहां बहुत ही व्यस्त एक रोड के बगल में मसीही प्रार्थनाले था जहां पर हम लोग रहते थे और रोज शाम को लगभग अंदेरा होते होते हमारे घर के सामने एक भीकारी आके बैठता था और बहुती दैनी आवाज में ए जाने वाले कुछ दे जा प्रभू तेरा भला करेंगे और वो ऐसी दर्दनाक आवाज में ये पुकार लगाता था कि जाने वाले के हाथ अकस्मात अपन इस तरह से कई साल गुजर गए अचानक उसका आना बंद हो गया दो दिन के बाद अक्मार में खबर आई कि फलानी जगह पर जो भीकारी बैठकर याचना करता था उसकी मौत हो गई है और उसके घर या रिष्टेदार ना होने के करण नगरपालिक निगमने जाकर उसकी ड ये तो स्वाभाविक बात है हमारी नगरपालिका इस तरह के काफी अच्छे कारी करती थी लेकिन अखबार में उसके बाद जो खबर थी वो चौका देने वाली खबर थी खबर ये थी कि ये भीकारी कई सालों से इस तरह से जो भीक मांग रहा था उसको नियमित रूप से दिन के समय वो बैंक में जमा करवा देता था शाम को भीक मांगता था अगली सुबह वो बैंक में जमा कर देता था खासकर जब खुले पैसे की बड़ी कमी थी तो सुबह वो ये पैसा उंची रेट पर होटल वालों को और तांगे रिक्षे वालों को देता था और उनसे ज गुजार करता था दूसरों के दीवे कपड़े पर गुजार करता था और इस तरह से उसने कई सालों में जो पुझी बैंक में डाली थी दस लाखों में वो पुझी थी नाकेवल बैंक में पैसा था उसके पास जमीन जायदाद भी थी और उसने इसी पुझी से कई मकान भी ख मैने के एक मकान में रहता था जहां उसे ना मातर का किराय देना पड़ता था कुल मिला कर जब उसकी संपती का हिसाब लगाया नगर निगम ने तो पता चला कि उस दिन जिस दिन नगर निगम के पास ये पैसा आया इस आदमी की चल और अचल संपती कुल करोडों रुपे में थी आपने भी इस तरह की कहानिय पड़ी होंगी इस तरह की लोग कई जगह होते हैं कोई विकारी, कोई चपरासी, कोई गाउं का गरीब आदमी लेकिन इन सब घटनाओं में एक common बात जो हम देखते हैं वो यह है कि उसके पास इतनी पूंजी थी कि उसकी दस पीडिया खाए तो अभी पूंजी खतम नहीं होती लेकिन इस पूंजी का फायदा उसको नहीं हुआ उसने कभी एक आसान जिंदगी, एक आराम की जिंदगी नहीं बिताए उसने कभी धंके कपड़े नहीं पहने उसने कभी धंका खाना नहीं खाया उसने जीवन में कभी आनन के चंड नहीं देखे पूंजी के अभाव के कारण नहीं बलकि उसके पास जो पूंजी थी उसका उसने उपयोग नहीं किया उपयोग ना करने के कारण जीवन भर वो करोडपती कंगल ही बना रहा और फाइनली ठंड के कारण और भूख के कारण उसकी मृत्ति हुई मेरे प्रीभाईयों और बहनों पवित्र आत्माने मुझे और आपको जिस छण हमने उधार पाया उस छण जो आत्मिक वर्दान दिया है उस आत्मिक वर्दान का उपयोग हम नहीं करते हैं तो मेरी और आपकी स्थिति उस विकारी के समान है जिसके पास अथाव पूंजी थी लेकिन वो मरा भूख से और ठंड से हमारे पास पवित्र आत्मा द्वारा दी गई अथाव पूंजी है लेकिन यदि आप आत्मिक वर्दान के बारे में अग्यात है उसका उपयोग नहीं करते तो हम भी उस अथाव पूंजी को बर्बाद कर रहे हैं उस बिकारी में और हम में एक फरक है वो तो चला गया उसके साथ-साथ उसका नुकसान हमेशा हमेशा के लिए खतम हो गया लेकिन हम लोग इस तरह से नहीं जाएंगे हम लोग जब इस पृत्वी को छोड़ कर जाएंगे तो प्रभू के द्वारा दिये गए नए शरीर में महिमित शरीर में अनंत काल तक परमेश्वर के साथ जीवन बिताएंगे और हमने इस पृत्वी पर जो भी आत्मिक पूंजी इखटी की है या बिनिमे के द्वारा पूंजी को जो बहुत अधिक बढ़ा लिया है वो भी हमारे साथ जाएगा इसका इशारा प्रभू ईश्व ने कहा था कि प्रियदास तू थोड़े में विश्वस्त रहा जा दस शहरों का मालिक हो जा इसी तरह से मेरा और आपका एक दिन नियाए होगा जब हम प्रभू को यह हिसाब देंगे कि प्रभू ने हमको जो पूंजी दी थी उसका हमने क्या उप्योग किया कैसे उप्योग किया और हमने उस पूंजी को कितना गुना बढ़ाया यदि इस भिकारी के समान हम अपनी पूंजी को इधर उधर दबा के रखें तो जब हम यहां से चले जाएंगे और जब हमारा हिसाब लिया जाएगा तब प्रभु में नव जीवन पाने के बावजूद पवित्रात्मा से कम से कम एक आत्मिक वरदान के रूप में आत्मिक पूंजी मिलने के बावजूद और हर च्छंड हमारी मदद के लिए पवित्रात्मा की मौजूदगी के बावजूद हम आत्मिक रूप से कंगाल ही रह जाएंगे और शाश्वत काल तक शाशुत का मतलब है कभी कि खतम होने वाले काल तक हमें इसका अफसोस रहेगा कि आउसर मिला हमने उस आउसर का उपयोग नहीं किया प्रभु ईशु ने पृष्ट पूमी में जो कहा था कि उस दास से जिसने जिसको एक मिला था जिसको जो है एक ने तुरूमल में बांद रखा था एक ने जमीन में गाड़ दिया था उन दासों से हर एक से स्वामी कहता है हे दुष्ट दास उसमें एक उपमा में तो प्रभु ये भी उससे पूछते हैं कि तुने क्यों उसको ब्याच पर नहीं उठा दिये जब एक किलो सोना मिला है प्रभु ये शु के जमाने में सर्राफ लोग होते थे जो बाकाइदा पैसा या सोना लेके जो है उस पर ब्याच देते थे तूने क्यों उसको ब्याच पर नहीं उठा दिया यदि तूने ऐसा किया होता तो मैं वापस आकर अपनी पूंजी भी ले लेता अपना ब्याच भी ले लेता तूझे कुछ न करना पड़ता लेकिन जानते हुए भी तुने ऐसा नहीं किया इसलिए प्रभू उसको ये दुश्ट दास कहकर संबोधित करते हैं इतना ही नहीं प्रभू उस घटना में प्रभू ये बताते हैं कि स्वामी ने अपने दास को सजा दी हम जिन लोगों ने उद्धार पाया है हम नरक की सजा से तो मुक्त हो चुके हैं लेकिन परमेश्वर का वचन ये याद दिलाता है कि हिसाब देना पड़ाएगा और जब हिसाब देंगे तो आत्मिक वरदानों के रूप में प्रभू ने हमको जो पूंजी दी है उस पूंजी के उपयोग के बारे में भी हमें हिसाब देना हो गया इसलिए परमेश्वर का वचन याद दिलाता है जिसको जो वरदान मिला है वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुगरे के भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में लगाए मतलब वह उसका उपयोग करे मेरा आज आपसे पहला प्रश्णिये है मेरे प्रिये भाई मेरी प्रिये बहन आज से कुछ महीनों पहले या कुछ सालों पहले आपने प्रभू ईश्व को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया होगा और जिस छण आपने प्रभू को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया उस छण पवित्रात्मा ने आपके जीवन के लिए सबसे उपियुक्त कम से कम एक आत्मिक वरदान आपको दिया क्या इतने महीनों के ये इतने सालों के बाद आपने उस आत्मिक वर्दान को पहचान लिया है? पहचाना है क्या? मैं अपने ही उदाहरण देना चाहता हूँ मैंने काफी early उमर में ही प्रभु ईशु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन कर लिया था लेकिन मैं आत्मिक वर्दानों से अपरिचित था, नहीं जानता था कभी इस फिशे में कोई संदेश नहीं सुना, कोई बाइबल क्लास नहीं सुना प्रभु के वच्चन से भी पढ़ा तो कभी मैं ना तो उसको समझ पाया ना ही डीटिल में समझने की कोशिश की मैं लगबख 16 साल का था जब पहली बार आत्मिक वर्दानों के बारे में मैंने एक क्लास एटिन की, तब मुझे पता चला कि आत्मिक वर्दान होते हैं और तब से मैं अपने आत्मिक वर्दानों को ढूंडने लगा लेकिन वो 16 साल से कई साल पहले मैंने प्रभू य इश्व को जब मुक्ति दाता के रूप मैं ग्रंड किया था तब मुझे प्रभू ने आत्मिक वर्दान दिया थो। तब से लेकर 16 साल की अमर में जब मैं उसे आत्मिक वर्दान होते हैं ये समझ कर अपने आत्मिक वर्दानों को ढूंडने लगा इतने साल वो पूंजी मेरे पास बेकार पड़ी रही यही मेरा आज आपसे प्रश्न है आपने प्रभूई इशु को काफी पहले या कुछ महीनों पहले मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया होगा ग्रहन करते ही आपको जो पूंजी दी गई है वो पूंजी क्या है इसका आपको कुछ हनुमान है क्या जितने दिन हम अज्यानी रहेंगे उतना ही अधिक पूंजी का दुर भी नियोग होता रहेंगे क्योंकि प्रभू की नजर में और प्रभू की वानी के अनुसार जिसने पूंजी का उपयोग नहीं किया वो पूंजी का दूर भी नियोग कर रहा है या उसका गलत उपयोग कर रहा है आपने अपने आत्मिक वरदान को पहचाना है क्या? आप पूछेंगे ब्रदर आत्मिक वरदानों को कैसे पहचान सकते हैं? साफ बात है जिब एक व्यक्ति परिमेश्वर के वचन का अध्यान करता है जब मंडली में जो भी उसको आत्मिक आउसर मिलते हैं उन सब आउसरों का उपयोग करता है तो प्रभू उसके उपर अपनी इच्छा प्रगट करते हैं और जैसे जैसे प्रभू अपनी इच्छा प्रगट करते हैं उसके साथ साथ वो अपने आत्मिक वरदान को भी पहचानने लगता है ये है आत्मिक परदानों को पहचानने का तरीका उसका कोई शॉर्ट कट नहीं है तो यदि आप ने आज तक अपने आत्मिक परदानों को नहीं पहचाना है तो जरा आँख खोलिए आप जिस मंडली में जाते हैं जिस चर्च में जाते हैं वहाँ पर आपको जो आत्मिक आउसर मिलते हैं उनाउसरों का खुलकर आप उपयोग करते हैं क्या या आउसरों को रिफ्यूस कर देते हैं देखिए प्रभू उसी व्यक्ति को रोशनी देते हैं उसी व्यक्ति को रास्ता दिखाते हैं जो रास्ता पाने के लिए तयार है और प्रभु ने जो आसर दिये हैं उन आसरों का उपयोग कीजिए और जल्दी ही आपको ये बात जो है व्यक्त साफ जो है पता चल जाएगी कि आपका आत्मिक वर्दान क्या है तो जो वर्दान मिला है वो उसे परमेश्वर के भंडारी के समान आजकल भंडारी नहीं होते हैं बहुत कम लोगों के घरों में भंडारी होते हैं लेकिन आज से कुछ दशाबदी पहले तक जो बड़े धनी लोग होते थे उनके घर में एक मुनीम होता था मुनीम सुबा आकर बिजनस वगरा करता था सेठ आराम से लेट आता था और जल्दी उठ जाता था मुनीम शाम तक सारा व्यापार करता था बही खाता रखता था हिसाब रखता था और बाद में जहें सेठ को हिसाब देता था ये है भंडारी पिरमेश्वर के वचन में भी हम भढडारियों को देखते हैं उसका सर्वतम उदाहरण है यूसुफ यूसुफ जब पोतीफर के घर में दास के या गुलाम की रूप में पहुँचा तो पोतीफर ने उसे अपना भढडारी बना दिया सब चीजों की जिम्मेदारी दे दी वो है भढडारी बाद में यूसुफ को जब फिरॉन ने अपना मंत्री नियुक्त किया तो मिस्र देश का सारा धन जन धन सब उसके हाथ में दे दिया और वो फिरॉन के लिए कारी करता था वो है भढडारी प्रभू ने मुझे और आपको भणडारी बनाया है आधुनिक शब्दों में कहा जाए तो मैनेजर बनाया है मैनेजर हर चीज को मैनेज करता है मतलब हर चीज को नियंतरित करता है लेकिन वो मालिक नहीं है मालिक होता तो मालिक कहलाता ना कि मैनेजर भाईयों और बेहनों मैं और आप परमेश्वर के भंडारी है और भंडारी के रूप में हमारी जिम्मेदारी है कि आत्मिक वर्दानों का सुबह से शाम तक जीवन के हर छण विनिमे करें आगे परमेश्वर के वचन में लिखा है नाना प्रकार के अनेगर के भले भंडारी यहां और भी कई शब्दा आगे हैं नाना प्रकार के इससे हमको यह बात स्पष्ट हो जाती है कि प्रभू जो आत्मिक वर्दान देते हैं उसमें बहुत अधिक विवित्ता है मुझे कुछ देते हैं मेरे भाई को कुछ देते हैं आपको कुछ और देते हैं इवन मुझे और आपको एक ही वर्दान दिया तो इवन उसे एक ही वर्दान में विवित्ता पाई जाती है ये पिरमिश्वर कवचन इस तरह से यहाँ पर और अन्य जगों पर विवित्ता के बारे में इसलिए बूलता है क्योंकि मसीही जगत में कई बार एक या दो वर्दानों को लोग जबरदस्ती सबके सामने खीचतान के सबसे बड़ा बनाने की कोशिश करते हैं मुदाहरन के लिए अन्य भाष्शा, अन्य भाष्शा पहला कुरिंथियों बारवे अध्याएं में जो आत्मिक वरदान बताएं गे थे उसमें से एक वरदान है स्थाई है, अस्थाई है, वो अलग चीज है, उसका अध्याएं हम अलग करेंगे लेकिन कुछ लोग उस एक वर्दान को जो है जिस तरह से फुग्गे को फुला फुला के बड़ा बना देते हैं उस तरह से बड़ा बना के बस वही एक वर्दान है और सब लोग उसकी कामना करें ऐसा सिखाते हैं ये गलत है परमेश्वर का वचन स्पष्टतेया बताता है कि प्रभू जब आत्मिक वर्दान देते हैं तो नाना प्रकार के वर्दान देते हैं और जब प्रभू विविद प्रकार के वर्दान देते हैं और जब प्रभू ने ही उसमें एक विवित्ता रख रखी है ये प्रभू जानते हैं लेकिन रखी है ये बात परमेश्वर का वचन स्पष्टता बताता है यह एक शब्द दोर आया है नाना प्रकार के अनुग्रह के आत्मिक वर्दान पाना एक अनुग्रह है इसमें मेरी और आपकी कोई योग्यता नहीं है पवित्र आत्मा अ आधार पर आत्मिक वर्दान नहीं दिया जाता है बलकि पवित्र आत्मा अपने अनुग्रह के आधार पर देते हैं ये परमेश्वर का अनुग्रह है एक और शब्द यहां पर विशेश है वो है भले भंडारी इसके पीछे कारेंड है एक भंडारी एक मैनेजर एक स्टोर कीपर भला भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है मैं अपने स्वयम के जिवन में ऐसे कई लोगों को जानता हूं जो मैनेजर या स्टोर कीपर रहते समय थोड़ा थोड़ा सामान अपने दफ्तर से खीच कर अपने घर लाते थे प्रभू इशू के जमाने में भी जो भंडारी लोग थे उन में से कुछ थे जो इस तरह का काम करते थे आपको याद होगा प्रभू ने एक उदाहरन बताया था कि भंडारी था उससे का के हिसाब दो तो उसने एक को बुला कर पूझ आए तुमारा कितना लोन है तो बुला कि सर इतना एच्छा उसको घटा के इतना लोगों को अपने मालिक के खर्चे पे जो है लोगों को जो है छूट दी यह है बुरे भंडारी का दुनिया के हिसाब से वो स्मार्ट था बुद्धिमान था उसका स्वयम का मालिक कहता है कि वो बुद्धिमान था लेकिन दुनिया के हिसाब से बुद्धिमान था परमेश लापरवाही नहीं है क्या तो मुझे और आपको परमेश्वर के भंडारी जब प्रभू ने बनाया है तो यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम भले भंडारी की रूप में काम करें कई बार आत्मिक वर्दानों का उपयोग स्वार्थ के लिए किया जा सकता है कई वर्दान इस तरह के हैं जिनका उपयोग स्वार्थ के लिए किया जा सकता है कई लोग हैं जो स्वारत के लिए करते भी है जैसे प्रभू का वचन सुनाने की सामर्थ प्रभू ने किसी को दी है और वो उस वचन को सुना कर जब लोग जूमने लगते हैं तो उसके बाद जो है लोगों से कहता है कि प्रभू से और अधी कनुगरह पानी के लिए वो क्या है, वो बाल्टी जो है सीधे इस प्रचारक के कमरे में पहुचाई जाती है, और इस तरह से कई प्रचारक हैं, जो करोड़ पती या अरब पती हो चुके हैं, कम हैं, लेकिन हैं इस तरह के लोग मसीही जगत में, जो हम को एक बार और याद दिलाता है, प्रभु ने यदि हमको भंडारी बनाया है, तो हमें भले भंडारी बने रहना चाहिए, भले भंडारियों के समान आगे हम देखते हैं, एक दूसरे की सेवा में लगाएं, कई आत्मिक वरदान ऐसे हैं, जिसके द्वारा हम मनिश के सामने बड़े बन सकते हैं, खासकर पुल्पित में प्रभू का संदेश देने का जो आत्मिक वरदान है, उसका दुर्विनियों करके लोग जो है अपने आपको बहुत बड़ा सांसारिक रूप से बना सकते हैं, पजमेश्वर का वचन याद दिलाता है, कि आत्मिक वरदानों का उपयोग मेरे और आपके स्वार्थ के लिए नहीं, बलकि पजमेश्वर की सेवा के लिए होना चाहिए, तो मेरे प्रिमित्रों, जो हमने देखा, उसके एक साराश, मैसेज अभी खतम नहीं हुआ है, लेकिन एक साराश, हम सब को कम से कम एक वरदान अपने उद्धार के समय मिला है, ये वरदान एक महान पूंजी है, और इसका उपयोग नियमित रूप से करना और प्रभू के लिए पूंजी बटोरना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है, ये हमको पूंजी जो मिली है, इसमें हमारी कोई योगिता नहीं है, प्रभू ने अपने अनुग्रेखे कारण हमको दिया है, इस तरह से जो आत्मिक व मैं आपको याद दे लाना चाहता हूँ, पहली बात, नाम भंडारी है, जिसका मतलब यह है कि पूंजी आपके हाथ में है, लेकिन पूंजी आपकी नहीं है, हमें कभी ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि प्रभू ने आत्मिक वरदान मेरे और आपके हाथ में दे दिया है, ये एक बहुत बड़ी पूंजी है, बहुत भारी पूंजी है, लेकिन ये ना तो मेरी संपत्य है, ना आपकी संपत्य है, ये पूंजी प्रभू की है, और प्रभू ने हमको उस पूंजी का मालिक नहीं, उसका मैनेजर या उसका भंडारी बनाया है, दूसरी बात, जब ए तो मालिक हमेशा अपने द्वास को उस भंडारी को भी उसमें से भरपूर पूंजी देता है प्रभू इश्यू के जमाने के ही कई उदाहरण है इतिहास में हम देखते हैं जहां अच्छे भंडारियों को उनके स्वामियों ने इतना धन दिया कि उस पैसे के उपयोग से उन् मुझे और आपको हम लोग गुलाम नहीं है प्रभू के गुलाम है एक और तरीके से लेकिन दूसरी और प्रभू ने हमको सोतंत्र बनाया है हमें अपने आजादी खरीदने की जरुरत नहीं प्रभू ने हमको अपने खून के द्वारा हमको आजादी दी है लेकिन ये दू पूंजी का सदुपयोग करके स्वामी के लिए दो गुना पांच गुना और दस गुना लाएंगे तो प्रभू कभी भी हमारी उपेक्षा नहीं करेंगे दो शहर का स्वामी बन पांच शहर का स्वामी बन दस शहर का स्वामी बन जब प्रभू अपने दास से कहते हैं तो वो देता है यदि आप अपने आत्मिक जीवन में अन्गर्ः पाना चाते हैं प्रभू के और से दी गई पुन्जी अपने स्वयम के लिए चाते हैं तो प्रभू का बच्छन याद दिलाता है कि आपको जो आत्मिक पुन्जी दी गई है उसका दुर्विनियोग मांगा जाता है और हिसाब देना जरूरी है आप उस हिसाब के दिन को avoid नहीं कर सकते जिस दिन हिसाब दिया जाता है उस दिन जिसने पूनजी का उपयोग सही रीती से किया है उसको प्रतिफल मिलेगा लेकिन पूनजी का दुर्विनियोग करके कोई भी बच नहीं सकता है प्रभु ने जो उदाहरंड दिये थे उसमें हम देखते हैं कि पुण्जी के दुर्विनियों जिन दासों ने किया था उनको सजा मिली थी पहले कुरिंथियों तीसरे अध्याय में हम ये देखते हैं कि आग हर एक व्यक्ति का कारिय परखेगी और जिसने घास, फूस और लकडी से धाचा बनाया है वो जल जाएगा सिर्फ सोना, चांदी और बहमूले पथर के द्वारा जो रचना हुई है वो बचा रहेगा ये हमारे आत्मी जीवन के बारे में है कि और जब हम हिसाब देंगे तो ऐसी कई बाते होंगी जो जल जाएंगी इब्राइनी के पत्री छटे अध्याय में भी हम देखते हैं कि भूमी बच जाएगी लेकिन जलते जलते जो फिर से ये बात हमको याद दिलाती है कि आत्मिक जीवन में हिसाब देना होगा हर चीज का हिसाब देना होगा जिसमें से एक है आत्मिक वर्दान तो दास को कभी भूलना नहीं चाहिए कि एक दिन हिसाब देना होगा और उस दिन या तो उसे प्रतिफल मिलेगा या वो प्रतिफल खो देगा खोए हुए प्रतिफल के साथ शाश्वत जीवन बिताना अपने आप में एक बड़ी सजा है जब हमारे चारों तरफ तमाम लोग अपने प्रतिफलों के साथ चलते फिरते हैं तो मेरे प्रिये भाईयों और बहनों आत्मिक परदानों के बारे में आज हमने जो परमेश्वर के वचन से देखा उसमें से ये तीन बाते एक और बार मैं याद दिलाना चाहता हूँ पहली बात प्रभू ने दिया है संपत्ती प्रभू की है मेरी आपकी नहीं है हम लोग मालिक नहीं है भंडारी है और ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए दूसरी बात यदि आप प्रभू के लिए सही विनिमे करेंगे तो जिस तरह से प्रभू ने कहा था दो शहर पांच शहर या दस शहर का अधिकारी हो प्रभू उसका भरपूर प्रतिफल मुझे और आपको देंगे प्रभु के भंडार से चोरी करने की जरूरत नहीं है प्रभु को धोखा देने या लूटने की कोशिश नहीं होनी चाहिए तीसरी बात हर गुलाम, हर भंडारी का एक दिन लेखा जोखा होगा उस दिन हमको हिसाब देना पड़ेगा जिसने प्रभु के लिए कमाया है उसको प्रभु से आशिश मिलेगी जिसने प्रभु का दिया हुआ बर्बात कर दिया है प्रभु से जो आशिश मिलनी है वो नश्ट कर देगा और उस नाश के साथ वो अपने अनंत काल तक जीएगा क्लोसिंग में मैं फिर से आप से पूछना चाहता हूँ आपने प्रबु को कब ग्रहन किया कुछ महीने पहले या कुछ साल पहले उसके बाद आपने आत्मिक परदानों को पहचाना है क्या नहीं पहचाना तो क्यों नहीं पहचाना क्या बहाना है प्रबु के सामने कोई भी वेक्ती क्या बहना बना सकता है मानके चले कि आज तक आपने आत्मिक वरदानों के बारे में नहीं सुना था तो आज आपने सुन लिया है आज आप जान गये हैं कि जिस छण आपने प्रबु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया उस छंड आपको कम से कम एक आत्मिक वरदान दिया गया था प्रभू की करुणा के कारेंड कम से कम उस आत्मिक वरदान को ढून कर पहचान कर पोशन करके उस पूंजी को निवेश करके प्रभू के लिए और अधिक पूंजी कमाने की कोशिश करें आप शैद आखर में पूछेंगे ब्रदरे एक बार और बता दीजे की आत्मिक परदानों को किस तरह से पहचाना जा सकता है जैसे मैंने बताया था इसके लिए कोई जादूई छड़ी नहीं है जो मैं आपके सर पे घुमा दूँ और आपको पता चल जाए मेरे और आपके आत्मिक जीवन में हमको जो भी बाते पता चलती है वो दो तरह से पता चलती है नमबर वन जब हम पदमेश्वर के वच्चन का पाठ करते हैं तो उसके द्वारा पता चलता है नमबर टू रोमियों के पत्री बारोय अध्याय के पहले और दूसरे पत्र को जब हम पढ़ते हैं प्रभु ने आपको अपने आत्मिक जीवन में जो भी आउसर दिये हैं, उन आउसरों का सहीरीती से उपयोग कीजिए, और जब आप सहीरीती से उपयोग करेंगे, विश्वासियों के मंडली के साथ संगती में रहेंगे, तो धीरे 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 आपको यह सपष्ठ हो कि आपका आत्मिक परदान क्या है, मेरे साथ ऐसा ही हुआ था, मैं जब 16 साल का था तब मुझे पता चला कि आत्मिक परदान होते हैं, तब से मैं अपने आत्मिक जीवन में जितना विश्वस्त रह सकता था, उतना विश्वस्त रहने की मैंने कोशिश की, परमेश्वर का वाचन का अध्यान करता चला गया धीरे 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 मेरी ही आसपास मेरी ही मंडली के लोगों ने ये महसूस किया कि परमेश्वर के वाचन की शिट्षा देना टीचिंग ये शायद मेरा आत्मिक वर्दान है उन्होंने मुझे आउसर दिये हर आउसर का मैंने सही रीती से सिखाना टीचिंग मेरा आत्मिक वर्दान है B.Sc. सेकंड यर के आखरी स्टेज आते आते मेरी ही मंडली ने मुझे नियमित रूप से मेरी ही मंडली में परमेश्वर की वच्चन की शिठ्षक के लिए शिठ्षक नियुक्त किया मैं मंडली के एल्डर्स या मुख्यों मैं से एक नहीं था मैं उनसे उमर में बहुत छोटा था जूनियर था लेकिन इसके बावजूद जब उनको ये बात महसूस हुई कि इस व्यक्ति का आत्मिक वर्दान ये है तो उन्होंने मुझे उसके लिए आउसर दिया मैं ग्वालियर की अपनी मंडली का इसके लिए बहुत आभारी हूँ तब से लेकर आज तक मैंने अपने आत्मिक वर्दान को बहुत ही गंबिरता से लिया है इसको पूरी तरह से विनिमे करने के लिए मैं बहुत अधिक समय देता हूँ परमेश्वर के वचन को पढ़ने, मनन करने, सीखने इवन दूसरों से सुन कर सीखने के लिए प्रभू आपकी मदद करें कि इसी तरह से आप भी नियमित संगती, परमेश्वर के वचन के नियमित पाठ और अपनी जो स्थानी ये मंडली है, उसमें अपने involvement के द्वारा अपने आत्मिक वरदान को पहचान सकें और पहचानने के बाद उसका भरपूर उपयोग कर सकें जिससे कि कल जब प्रभू के सामने मैं और आप खड़े हूँ तब प्रभू आप से कह सके, हे मेरे विश्वस्त दास मैंने तुझे बहुत बड़ी पूंजी दी थी मेरे हिसाब से वो कुछ भी नहीं है मेरे हिसाब से जरा सी पूंजी मैंने तुम को दी लेकिन तुम उसमें विश्वस्त रहे और इसलिए जाओ दस शहरों के मालिक बन जाओ या आज की भाष्शा में कहा जाए तो जाओ मैं तुम को एक बहुत बड़ा प्रतिफल देता हूँ उस प्रतिफल के भागी हो सारी दुनिया में जितने विश्वासी है बे देखेंगे मतलब मैं सारी दुनिया से मेरा मतलब है आने वाली दुनिया में उस नई आकाश और नई भूमी में लोग देखें कि तुमने आत्मिक जीवन में क्या किया है और प्रभू ने तुमको क्या दिया है इन सब बातों को समझने के लिए और इन बातों को समझ कर मेरे और आपकी जीवन में हम उत्सा के साथ अपने आत्मिक परदानों को ढूंड कर उनका पोशन करके उनका अधिक तम उपयोग करने के लिए प्रभू मेरी और आपकी मदद करे जैमसी की प्रभू आपकी मदद करे